So Hi Friends, तो कैसे हो आप लोग आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे तो क्या आपका भी Gmail account डिलीट हो चुका है गलती से या आप मजे मजे में डिलीट कर दिया है तो आपको आज की वीडियो में बताऊंगा कि उसको कैसे require करना है तो कुछ नहीं करना है आपको सीधे mobile screen पे आजाना है जो चीजे मैं आपको बताऊंगा सिंपली आपको step by step follow करना है वीडियो को आपको बिल्कुल भी skip नहीं करना है तो चलिए आजाते है mobile के screen पे और यहाँ पे आपको कोई भी एक browser open कर लेना है chrome browser या opera mini browser जो भी browser हो आपके पास आपको simply यही सर्च करना Gmail account recovery अब यहाँ पे how to require your Google account और Gmail यह आपको दिख जाएगा और यहाँ पे अगर इससे पहले आप क्यूंकि आपका Gmail account डिलीट हो चुका है तो यही सर्च करना है deleted Gmail account recovery अब दिखो यहाँ पे time दिया है time आपको two maximum business date में आपका Gmail account क्या होता है डिलीट हो जाता है अगर आप जो है दो दिन के अंदर अपना Gmail account require नहीं करते हो तो फिर आपका Gmail account require होने वाला नहीं है इन cases में बहुत सारे cases में आपको 28 दिन तक का time दिया जाता है बट यहाँ पे अब नया rule आ चुका है और आपको सिर्फ दो business date दिया जाता है तो यहाँ पे चलिए चलते हैं यहाँ पे recovery page पे हम उसके बाद यहाँ पे आपको अपना Gmail account जो है require करना चाहते हो उसको इंटर करना है और next button पे click कर देना है अब यहाँ पे देखो दिख रहा है आपको account deleted this account was recently deleted and may be recover ever click next to attempt to require this account यहाँ पे बोला जा रहा है कि next पे click करिए और आप Gmail account require कर लिए बट यहाँ पे मैं यह सारी चीज़े try करने के बाद next button पे click करता हूँ तो देख सकतो यहाँ पे ऐसा error आता है Google does not provide another way to sign in this account यह किसी दोस्त खाए अगर वो अपने mobile में आप require करना चाते हैं जिस mobile से आप delete किये हैं उसी mobile से अगर आप require करेंगे उसी mobile में require करेंगे तो आपका Gmail account require हो जाएगा अगर आप दूसरे की mobile में require करना चाहेंगे तो आपका account जो है वो require नहीं होगा यह मैं आपको बता रहा हूँ अगर आप अपना Gmail account जो है delete कर चुके हैं यहाँ पर सारी information में ने पढ़ा इसके term में condition Google account जो delete हो जाता है तो उस पर मैं बता रहा हूँ अगर आपका Gmail account डिलीट हो गया है और मैं आपको बता दो अगर आप Gmail account डिलीट कर चुके हैं और किसी के पास message करते हैं या कोई बंदा आप से यह बोलता है कि मैं आपका Gmail account require करके दे दूँगा तो यह होने वाला नहीं है क्योंकि Google की policies जो है बहुत strict हो चुकी है आपका Gmail account आपके सिवा कोई और require नहीं कर सकता है मैं खुद भी नहीं कर सकता हूँ ठीक है मैंने बहुत सारे try कर रखे है बट अब नहीं होता है Google की policies दिन प्रदिन restrict होते चली जा रहे है तो मैं आपको बता दूँ आप अगर किसी और चक्कर में पड़ेंगे तो आपके साथ scams तुरंत हो जाएगा ठीक है तो आपको delete हो गया है नहीं require हो रहा है तो फिर नहीं ही होगा आप इस account को भूल जाएए ठीक मेरा सीधा बात है आपको सीधा बता रहा हूँ ठीक है तो friends आज के लिए इतना ही मिलते हैं ने studio में थैंक्स फॉर वाचिंग इस वीडियो जैहिन वीडियो अगर आपको अच्छा लगए तो वीडियो को like